सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर और सभी को नमस्कार करते हुए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक जिसका नाम है कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद हिंदी के सर्वाधिक लोकप्रिय और श्रेष्ठ कहानीकार माने जाते हैं। कुछ प्रशंसक उन्हें कथा सम्राट कहते हैं। उन्होंने न केवल कहानियाँ लिखी अपितु तेरह उपन्यास भी लिखे। वे निर्मला, गोदान जैसे उपन्यास के लिए विश्व भर में जाने जाते हैं। प्रेमचंद जी का जन्म इकतीस जुलाई अठारह सौ अस्सी को वाराणसी के पास लमही नामक गांव में हुआ और उनका निधन आठ अक्टूबर उन्नीस सौ छत्तीस को हुआ था। उनके पिताजी की बात करें तो वो डाकखाने में मामूली नौकर थे और इनका असली नाम धनपत राय था। उनके चाचा उन्हें नवाब राय पुकारा करते थे। केवल आठ वर्ष की आयु में ही इनकी माताजी का देहांत हो गया। उनके पिताजी ने दूसरी शादी कर ली थी, साथ ही उन्होंने धनपत राय की भी शादी करा दी। पत्नी कटुभाषिनी थी। विवाह के एक वर्ष बाद ही पिताजी चल बसे। अब सौतेली माँ उनके दो बच्चों तथा पत्नी का सारा भार उनके कंधों पर आ गया। उनके घर में भयंकर गरीबी आ गई। कभी पुस्तक तो कभी कोट बेच करके घर का खर्चा चलाना होता था। यह तो उनका पुस्तक प्रेम था जिसने उन्हें जीवन जीने का एक नया रास्ता दिखाया था। एक दिन वे पुस्तकें बेचने के लिए पुस्तक की दुकान पर खड़े थे और उनकी भेंट एक हेडमास्टर जी से हो गई। उन्होंने धनपत राय को स्कूल में अध्यापक के रूप में नियुक्त कर लिया। उन्हें पढ़ने की इतनी आदत थी, सैकड़ों पुस्तकें दुकान पर खड़े खड़े पढ़ गए और केवल तेरह वर्ष की आयु में उन्होंने लिखना शुरू कर दिया। वे नवाब राय के नाम से लिखा करते थे। उन्होंने उर्दू में लिखना शुरू किया था और जल्दी ही वे लोकप्रिय हो गए। इसी बीच उनकी पत्नी अप्रसन्न होकर मायके चली गई। वे लौटकर फिर कभी नहीं आई। कुछ समय बाद उन्होंने शिवरानी नामक एक विधवा से शादी कर ली। शिवरानी के बाद उनका जीवन कुछ अच्छा होने लग गया था, व्यवस्थित होने लग गया था और उनकी नौकरी में भी उन्नति होने लगी। वे अध्यापक से उपनिरीक्षक पद तक पहुंच गए। तभी उन्नीस सौ सात में उनकी कहानियों का संग्रह सोजे वतन प्रकाशित हुआ। इसमें भारत की दुर्दशा का वर्णन था। सरकार ने इसे अपनी सत्ता के विरुद्ध समझा और इस पर प्रतिबंध लगा दिया। तब एक पत्र के संपादक दया नारायण निगम ने उन्हें प्रेमचंद नाम से लिखने का सुझाव दिया और यह सुझाव उन्हें पसंद आया। वे प्रेमचंद के नाम से लिखने लगे। उन्होंने नवाब राय नाम से मुक्ति पा ली।
वे लिखते भी हैं, कहाँ के नवाब, जीवन में प्रेम से रहना अधिक सुखकारी है। प्रेमचंद ने दो सौ से अधिक कहानियाँ और तेरह उपन्यास लिखे। मंगलसूत्र नामक उपन्यास लिखते लिखते वे दिवंगत हो गए। उन्होंने कई नाटक और निबंध भी लिखे। उनकी सबसे लोकप्रिय और प्रसिद्ध कहानियाँ हैं ईदगाह, बड़े घर की बेटी, गिल्ली डंडा, बड़े भाई साहब, शतरंज के खिलाड़ी, बूढ़ी काकी, नमक का दरोगा, दूध के दाम और कफन। ईदगाह की बात करें तो इसमें एक अनाथ बच्चा है जो अपनी बूढ़ी दादी के सामने बच्चा है और मित्रों के सामने एक योद्धा है, किंतु बूढ़ी दादी के कष्टों के सामने अपना बचपन भूलकर उसका संरक्षक बन जाता है। गिल्ली डंडा में लेखक ने बताया कि कोई व्यक्ति कितना भी तरक्की कर ले, किंतु जो आनंद आपसी भाईचारे में और समानता में मिलता है वह अधिकार सुख में कभी नहीं मिलता। बड़े भाई साहब में रट्टेबाजी की और पढ़ाई में उलझे एक किशोर की गाथा है जो हंसी के साथ साथ परीक्षा पर भी बड़े प्रश्न खड़े करता है। शतरंज के खिलाड़ी में जुए और शतरंज में डूबे हुए दो नवाबों की कहानी है जो निकम्मेपन के कारण अपना सारा साम्राज्य खो बैठते हैं। बूढ़ी का की एक मार्मिक कहानी है जिसमें घर में बूढ़ों की उपेक्षा और दुर्दशा पर बेधड़क व्यंग्य किया गया है। नमक का दरोगा एक ईमानदार अफसर को सराहती है और उसकी स्थापना करती है। दूध का दाम में दलितों और उपेक्षितों की मार्मिक कथा है। कफन में शोषण और निकम्मेपन हृदयहीन इंसानों की कहानी है जो अब जानवर बन चुके हैं। प्रेमचंद का उपन्यास निर्मला बेमेल विवाह और दहेज प्रथा का पर्दाफाश करता है। गोदान की बात करें तो यह उनका सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यास है और इसमें एक किसान होरी की मर्म व्यवस्था को बताया है। भारतीय किसान के जीवन की एक यही महत्वाकांक्षा है कि वह अपना खेत घर में गाए और आपसी भाईचारा उसके पास होना चाहिए। अत्यंत सरलता और सादगी से जीने वाले किसान की यह मनोकामना भी पूरी नहीं हो पाती है। मुंशी प्रेमचंद नारी शक्ति के समर्थक थे। वे नारी को महान मानते थे और उनकी स्पष्ट धारणा थी कि जब पुरुष में नारी के गुण आ जाते हैं तो वह देवता हो जाता है और जब नारी में पुरुष के गुण आ जाते हैं तो वह उल्टा बन जाती है। उनके नारी चरित्र पुरुषों से अधिक प्रभावित हैं। प्रेमचंद की लोकप्रियता का सबसे प्रमुख कारण यह है कि उनकी कहानियाँ, किस्से, चरित्र और पात्र जीवन से उठाए गए हैं। उनमें कपोल कल्पना का लेश भी नहीं है। पाठक उन्हें पढ़कर जैसे साक्षात जीवन का रस लेता है। इस प्रकार से वे सचमुच हिंदी के कथा सम्राट हैं। उनके उत्कर्ष को उनके बाद आज तक कोई नहीं छू पाया।